देखिए हमारे पास थ्योरम नंबर थ्री है, second shifting property. First shifting property देख चुके हैं, लिनियर प्रॉपर्टी भी देख चुके हैं दोनों। अभी जो हमारे पास सेकेंड Shifting Property है, ये कहता है if L inverse F of S बराबर में एफ ऑफ टी, then आपको जो है साबित करना है ये चीज़। देखिए एल का पावर माइनस वन है, इसका मतलब है कि आपको Laplace transform का Inverse है ये, और ये ई का पावर माइनस का एस, ये एफ ऑफ एस बराबर में आपको जी टी। अब देखिए ये जी टी है, दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये वेयर मतलब आपको जी टी बराबर में जो है ना ये वाला कंडीशन को क्या करना है, फॉलो करना है, और इस कंडीशन पे आपको क्या करना है, काम करना है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आप जो है ऐसा करिए, ये आपको ये सबसे पहले यहाँ पे हम इसका क्या लिखते हैं, Proof. चलिए इसका अपन Proof देखते हैं। तो Proof में अपन क्या लिखते हैं, देखिए एल इंटू का एफ ऑफ टी, क्या चीज़, एफ ऑफ टी बराबर में एफ ऑफ एस, ऐसा फार्मूला आप देख चुके हैं, जीरो टू इन्फिनिटी ई का पावर में माइनस का एस टी और एफ ऑफ टी इंटू का डी टी, ऐसा फार्मूला बिल्कुल। तो आप हमें बताइए अगर आपको जीटी के लिए निकालना हो तो क्या करेंगे, क्योंकि देखिए हमें एक जीटी भी है यहाँ पर, तो जीटी के लिए आप निकालेंगे तो क्या करेंगे बोलिए, तो ये जीटी के लिए तो आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर आपको तो जीटी लिखना मुश्किल है, तो यहाँ पर आपको एफ ऑफ जी लिख सकते हैं, जैसा ओ एफ ऑफ एस है तो यहाँ पर भी एफ ऑफ एस ही की तरह काम करेगा, मुश्किल नहीं है। लेकिन आपको ये वाले फार्मूला में क्या लिखेंगे बताइए, तो ये आपको जीरो टू इन्फिनिटी चलेगा और ये ई का पावर माइनस का एस टी, ये तो सेम होता है, एस टी सब में सेम होगा। अच्छा ये एफ ऑफ टी, यहाँ पर एफ ऑफ टी है तो यहाँ पर F of T into D T, यहाँ पर जी टी तो यहाँ पर आपको जी टी आ जाएगा, बस यही चीज़ का आपको यहाँ पर फर्क है, ठीक है। अब देखिए मैं आपको क्या करता हूँ, ये आपको जीटी वाला जो चक्कर है ना, हमको तो जीटी में ही चाहिए ना, देखिए ना जीटी में चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ इसको ऐसा लिख लेता हूँ, ऐसा आप लिख सकते हैं, आप एक प्रॉपर्टी जानते हैं, जीरो टू ए ये ई का पावर में माइनस का एस टी इंटू का जी टी, ठीक है, इंटू डी टी। आप इसको ऐसा लिखिए, प्लस का लिख दीजिए, ये इन्फिनिटी है, देखिए आप फिर ये ये ए यहाँ आना है तो यहाँ पर भी आपको ए से स्टार्ट करना है, ये कहाँ तक चलेगा, इन्फिनिटी तक, और ये ई का पावर का माइनस एस टी और ये आपको जी टी, ठीक है। आप देखिए इसको ऐसा लिख सकते हैं, कोई मुश्किल की बात नहीं। Then आप देखिए यहाँ पर आपको जो है ना, अगर आपको जो है ना ए का मान जो है टी से बड़ा है तो ये चीज़ यूज करना है, अगर आपको ए का मान सॉरी टी छोटा है किससे, ए से, मतलब ए बड़ा है, टी से ए बड़ा है तो आपको ये यूज करना है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप जब देखेंगे ये जीरो टू ए है, तो आपको यहाँ पर आपको, आपको जो है जीरो टू ए है और यहाँ पर ए टू इन्फिनिटी है, तो आपको क्या लगता है यहाँ पर आपको जीरो टू ए है, ये आपको छोटा वाला होगा, और ये ए टू इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी तक है, तो ये इसके लिए बड़ा वाला काम करेगा। देखिए बड़ा वाला मतलब ये वाला और छोटा वाला ये, तो जहाँ पर आपको छोटा है ना वहाँ पर आपको क्या करना है, आपको G T is a zero, तो जीरो टू इन्फिनिटी चलेगा, सॉरी ए चलेगा, और ये ई का पावर माइनस एस टी और ये हो चुका है जीरो। देखिए ये वेयर ये जी टी के लिए था कंडीशन, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये प्लस लगा दीजिए और ये ए टू इन्फिनिटी डाल दीजिए और ये ई का पावर माइनस का एस टी। अब देखिए ये इस जी टी के जगह पर आपको देखिए ये बड़ा कंडीशन में आपको ये F of T minus A लेना है, एफ ऑफ टी माइनस का ए, और ये आपको डी टी, ये आपको कितना, आपको डी टी है तो डी टी डाल दीजिए यहाँ पे।
और ये तो जीरो हो चुका है, तो आपके पास ये अब आ चुका है ए टू इन्फिनिटी ई का पावर माइनस एस टी और एफ ऑफ टी माइनस का ए, राइट। तो यहाँ पर आपको पहुँचने के बाद क्या कर लेना है, ये वाले पार्ट को जो है ना, ये वाले पार्ट को आपको एक्स मान, अगर आप इसको एक्स मान लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए मैं अब मान ही के दिखा देते हैं ना, पुट टी माइनस ए बराबर में एक्स। तो आप हमें बताइए, अच्छा एक चीज़ है, यहाँ से आपको टी को अकेला करेंगे ना तो एक्स प्लस का ए हो जाएगा, देखिए ना एक्स प्लस का ए हो जाएगा ना, और यहाँ से आप डी टी निकाल लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ये डी एक्स हो जाएगा ना, ए तो कांस्टेंट है ना, बिल्कुल एक कांस्टेंट जीरो हो जाता है। आप देखिए ये चीज़ तो है, लेकिन आप देखिए इसका लिमिट भी चेंज होगा, क्या होगा, लिमिट भी चेंज होगा। आप देखिए when, when मतलब जब आपको जो है ना टी का मान ए, देखिए ना पहले तो ए है ना, तो ए रख के चेक करेंगे ना, टी के जगह पर ए रखिए तो ए माइनस ए जीरो मतलब एक्स का मान जीरो। अगर t का मान इन्फिनिटी है, क्या है t का मान इन्फिनिटी, यहाँ पे इन्फिनिटी, अगर इन्फिनिटी में से कोई a जाता है तो इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, मतलब x का मान भी आपको इन्फिनिटी चलेगा, यहाँ तक कोई मुश्किल नहीं होगा। अब चलिए मैं इसको चेंजिंग कर दूँ, देखिए मैं आपको इसको थोड़ा सा चेंजिंग करता हूँ, मतलब आपको देखिए ये zero to infinity, sorry a के जगह पर जीरो है तो जीरो टू इन्फिनिटी चलेगा, दिक्कत नहीं है। ये ई का पावर माइनस एस, अच्छा एस और टी का मान कितना, देखिए ना टी के जगह पर आपको ये वाला पार्ट यूज करना है, टी के जगह पर एक्स प्लस का ए यूज करना, बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर देखिए एफ इंटू का टी माइनस ए है ना, इसके जगह पर देखिए ना, इसके जगह पर क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा ना, एफ ऑफ एक्स, और यहाँ पर आपको डी टी की जगह पे डी एक्स, देखिए ना डी टी की जगह पर डी एक्स भी यूज आ जाएगा। तो चलिए ये सब तो आपका काम कर चुके हैं, अब छोटा सा काम और है, ऐसा कर लीजिए ना, आप इसको गुना कर लीजिए, e का power minus S x, e का पावर माइनस एस ए और ये आपको एफ ऑफ एक्स इंटू का डी एक्स, ठीक है। और ये, ये तो देना जरूरी है ना इंटीग्रेशन। आ, ये एक, ये क्या है आपको ई का पावर माइनस एस ए है, तो ये एक क्या करेगा कांस्टेंट की तरह काम करता है, मैं इसको बाहर कर दूँ, तो मैं इसे क्या करता हूँ बाहर कर देता हूँ पहले, ठीक है। तो देखिए आप इसे बाहर कर दीजिए और काफ़ी नॉर्मल है, कोई दिक्कत की बात नहीं होगा यहाँ पर। ये जीरो टू इन्फिनिटी लिखा हुआ है ना, ये ई का पावर माइनस एस से बाहर आ चुका है, देखिए माइनस एस ए, और ये ई का पावर माइनस एस एक्स और ये एफ ऑफ एक्स इंटू का डी एक्स, यहाँ तक दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए मैं आपको बता दूं ये ई का पावर माइनस एस ए तो बाहर है, इसमें मुश्किलें नहीं है। और ये चीज़ है, आप इसको क्या करिए, एक्स में लिखा हुआ ना, आप इसको क्या करिए, इसके वेरिएबल को चेंज कर दीजिए, ये ई का पावर में माइनस एस टी कर दीजिए और ये एफ ऑफ टी कर दीजिए और ये आपको डी टी कर दीजिए। आप याद रखें यदि इसके वेरिएबल को आप चेंज करते हैं तो इसके वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आपको जो है ना इंटीग्रेशन का प्रॉपर्टी ही है। देखिए और ये ई का पावर माइनस एस ए रहेगा ही, और ये देखिए ये डायरेक्ट फार्मूला बन गया, एफ ऑफ एस का फार्मूला बन गया ना। हाँ एफ ऑफ एस के लिए नहीं फार्मूला यूज करते थे, देखिए ना है हाँ ये देखिए एफ ऑफ एस के लिए ये फार्मूला यूज करते थे ना, तो सिमिलरली ऐसा ही आ चुका है ना यहाँ पर भी, देखिए ये चीज़ आ चुका है ना। हाँ तो आप इसको लिख देंगे एफ ऑफ एस, ठीक है। और देखिए Proof क्या करना था, अच्छा ये जी टी के बराबर था, देख लेते किसके बराबर था, ये किसके बराबर हम लोग निकाल लेते हैं, यहाँ पर एल जी टी के बराबर था, ठीक है। तो आप देखिए एल जी टी बराबर में आप इतना लाए ना, तो आपको जी टी का वैल्यू निकालना था, ओनली जी टी का वैल्यू। तो आप क्या करिए एल को इधर भेज दीजिएगा, तो जी टी बराबर में क्या लिखेंगे, ये एल का inverse और ये ई का पावर में माइनस एस ए और ये एफ ऑफ एस। देखिए क्या Proof करना है, तो चलिए चेक कर लेते हैं, चेक कर लीजिए Shifting सेकंड Shifting थ्योरम में। आओ अच्छा जीटी पहले जीटी बाद में, तो इसमें दिक्कत नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। आप जीटी को आप इसको चेंजिंग कर दीजिएगा, जीटी को पहले लिख दी, बाद में लिख दीजिएगा इसको पहले, तो इसमें दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये आपका सेकंड Shifting आपका सॉल्व हुआ। ये हमारे पास थ्योरम नंबर 4, देखिए क्या कहता है ये थ्योरम नंबर 4 कि आपको जो है Change of scale property. अभी देखिए ये थ्योरम नंबर 4 जो है ना inverse में आपको ये देखना है Change of scale property. वैसे नॉर्मल में भी आप नॉर्मल Laplace transform में भी आप ये पढ़ चुके हैं। Then देखिए अगर आपको एल का पावर माइनस वन, मतलब एल का पावर माइनस का मतलब लैपलेस inverse की बात कर रहे हैं, एफ ऑफ एस बराबर में आपको जो है एफ ऑफ टी हो, then तब आपको जो है ना ये एस है ना, मतलब यहाँ पर आपको एस अब बराबर में वन बट्टा ए एफ ऑफ टी बट्टा ए आपको लाना है, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें। तो देखिए आप इसका पहले Proof में आपको लिखना F of S, F of S देखिए बराबर में, अच्छा ये दिख नहीं रहा है, मैं क्या करता हूँ इसे मिटा देता हूँ, थोड़ा अजीब तरीके का पेन आ चुका था। तो देखिए यहाँ पर आपको एफ ऑफ एस का जो फार्मूला होता है वो आप जानते हैं, जीरो टू इन्फिनिटी ई का पावर में माइनस का एस टी और एफ ऑफ टी इंटू का डी टी, क्या ऐसा होता है ना। मैं अब क्या करता हूँ एक और फार्मूला निकालता हूँ ए एस के लिए। एस के लिए तो ये था, एस यहाँ पर था तो यहाँ पर एस, अगर ए एस के लिए तो ये जीरो टू इन्फिनिटी चलेगा और ये ई का पावर माइनस एस के जगह पर रिप्लेस हो जाएगा, क्या आ जाएगा एस के जगह पर ए एस और ये टी और यहाँ पर एफ ऑफ टी इंटू का डी टी, ठीक है ना। आप पुट कर दीजिए ये ए टी बराबर में एक्स, क्या पुट कर दीजिए ए टी बराबर में एक्स, तो टी बराबर में एक्स बट्टा का ए हो चुका है। देखिए ना ये टी को अकेला करेंगे तो एक्स बट्टा ए हो जाएगा ना। तो देखिए ये तो टी का मान निकल चुका है। अब यहाँ से डी टी निकालेंगे, डी टी निकालेंगे तो डी एक्स बट्टा में ए, ए कांस्टेंट है। आप देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ when T बराबर में जीरो, देखिए ना टी का मान जीरो है ना, जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे पुट करिए ना टी की जगह पे जीरो, ये तो एक्स का मान कितना है, एक्स का मान भी जीरो। टी के जगह पर इन्फिनिटी डालिए तो एक्स का मान भी तो इन्फिनिटी होगा ना, कोई मतलब इसमें आपको जो है ना लिमिट में कोई चेंजिंग नहीं हुआ, नहीं। तो आपको यहाँ पर आपको जीरो टू इन्फिनिटी चला, ई का पावर में ए टी के जगह पर क्या आ चुका है, ये दोनों भाई सब मिलके एक्स बना लेगा, मतलब माइनस एस एक्स, और यहाँ, यहाँ पर you sorry ये एफ ऑफ टी है ना, तो आपको जो है ए टी एफ ऑफ टी, अच्छा ये सही से नहीं लिखा है, मैं इसे क्या करता हूँ मिटा देता हूँ। देखिए अब मैं इसे सही से लिखता हूँ, एफ ऑफ टी इंटू का डी टी, औ टी के जगह पर तो एक्स बट्टा ए यूज करना है ना, टी के जगह पर देखिए ना मान निकाल चुके, टी के जगह पर आपको एक्स बट्टा ए यूज करना है, टी के जगह पर एक्स बट्टा का ए और डी टी के जगह पर डी एक्स बट्टा में ए, वही तो, ये तो चेंजिंग हो ही जाएगा ना, बिल्कुल हो जाएगा। तो देखिए ये वन बट्टा ए को बाहर कर दे क्या, पहले वन बट्टा ए को बाहर करते फिर बाद में हम इसमें डिस्कशन करते क्या करना है। ये ई का पावर माइनस एस एक्स और ये एफ एक्स बट्टा में ए इंटू का डी एक्स। ऐसा करिए एक्स एक्स एक्स, आप इसे क्या करिए, इस वेरिएबल को चेंज करके आप टी में ले आइए, मैंने बोला इसको टी में, और ए को भी अंदर भेज दीजिए, ये जीरो टू इन्फिनिटी कर दीजिए, ये ई का पावर माइनस एस टी कर दीजिए, ए को भी अंदर कर दीजिए, ये एफ टी बट्टा ए कर दीजिए और ये डी टी, इसको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला किसको, इस चीज़ को, यदि आप एक्स को टी में कन्वर्टेड करते हैं तो ठीक है। ये इंटीग्रेशन, ये इंटीग्रेशन का क्या प्रॉपर्टी जैसा है, प्रॉपर्टी जैसा क्या प्रॉपर्टी था कि आप अगर आप इसके वेरिएबल को चेंज कर देते हैं तो इसके वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये आपको जीरो टू इन्फिनिटी। अच्छा एक चीज़ है, यहाँ से यहाँ तक जो है ना ये वाला पार्ट आपको किसके तरह काम करेगा मालूम है, एक आपको फंक्शन एफ ऑफ टी कैसे, ये देखिए ना ये जो है एफ ऑफ एस था ना, जैसे L into F of T होता है ना, बराबर में ये आता है ना, उसके बराबर में ये होता है, तो यहाँ पर आपको देखिए वैसा ही ये भी फार्मूला की तरह काम करेगा। ये एफ ऑफ टी की जगह पे सोचिए काम कर रहा है ये टोटल, तो यहाँ पर क्या फार्मूला लिख सकते हैं, एल इंटू का F of T, F of T की जगह पे ये टोटल वन बट्टा ए और ये एफ इंटू का टी बट्टा में ए, ये टी लिखा हुआ है। ओके, यहाँ पर पहुंच चुके हैं। ये फार्मूला किसके या एफ ऑफ एस के बराबर था ये, ठीक है। तो आप ऐसा करिए एल को इधर भेजिए, एल inverse, एल inverse और यहाँ पर आपको क्या आ चुका है ये देखिए तो A S, F of S, ये क्या लिखा जा रहा है, मैं इसे अच्छे से मिटा ही देता हूँ, हटाइए। देखिए ये आपको एल inverse, एल को इधर भेजा तो, और ये ब्रैकेट डालिए एफ ऑफ एस और बराबर में आपको जो आ चुका है ये चीज़ वन बट्टा ए, वन बट्टा ए एफ ऑफ टी बट्टा का ए। देखिए ये Proof करना था क्या, देखिए तो ये वन बट्टा ए एफ ऑफ टी बट्टा A L inverse F of A S, देखिए ये आ चुका है ना, ये Proof हो चुका है। ये थ्योरम नंबर आपका कितना था, चार था, ठीक है।